कि सबसे पहले मैं अपना अडिटर ओपन करूंगा ड्रीमीवर तो एक्टिमल का मैंने डाकॉमेंट क्रियेट किया और इसको मैं कंट्रोल एफ किया और डैस्टॉप के उपर मैं इसको प्रांस के नाम से सेव कर दिया अब हैड के अंदर मैं इंटर्नल स्टाइल शीट एक डिव के एलिमेंट को हाइट 200 पिक्सल और विट्स मैंने दी 200 पिक्सल और साथ ही मैं इसको बैक्राउंड कलर दे दूंगा ताके हमारी डिव वाज़े हो जाए रैड दे रिया कंट्रोल एफ किया और बॉड़ी के अंदर मैं एक डिव क्रियेट कर लेता हूं कंट्रोल अब मैं देखता हूं अपने ब्राउजर के उपर के इसका क्या एफेक्ट है कि यह देखिए हमारे पास एक सिंपल डिव क्रियेट हो चुकी है अब मैं इसके उपर प्रॉपर्टी अप्लाई करने लगा हूं ट्रांस्वांब की तो सबसे पहले मीं लिखँँगा वैब किटुट के वैब किट जो के वैब किट च्छाने आपकुछ कीवर्ड होते हैं जैसे वैब केट m sz o m oh z और यहला पास अ ब्राउजर की कमप्युआबिलिटी के लिए यूज होते हैं जैसे मैंने वैब की यूज किया जो के सफारी के लिए और क्रोम के लिए होते हैं मॉजला के लिए और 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 rey 레сем के लिए तो वैब कित ट्राइस्फॉर्म मैं सबसे पहलेिम यह कि ट्राइट की प्रापरिटी आपको बताता हूं ट्राफ्लेट एक्समें मैं 30 डिगरी देता हूं सोरी 30 पिक्सल कि में पिक्सल बैवह और इसी तरह मैं इसको कौपी करता कि पॉछ रूड़्डार्वx रूड़्डार्डर्य यह मैंने यह मैं देता हूं तो प्षॉक्स के लिए इंटरनेट एक्स्प्लोरर के लिए मुजिला के लिए और एक ट्रांस्वार्म के ला कंट्रोल एस और एफ यह देखें यह एक फे थोड़ा था हट गया है यह थर्टी पिक्सल ओके इसी तरह मैं अब ट्रांस्लेट वाई करना जाता हूं मैं 30 पिक्सल तो क्या होगा यह सोरी कि यह मैंने सब क्यों पर अप्लाई नहीं किया वाई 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 कंट्रोल एक्स सेफ मुझे यह वाई के लों थोड़ा सा नीचे को आ गया 30 पिक्सल अब मैं दोनों प्रापरिटीज एक ही टाइम पर अप्लाई करता हूं तो मैं इसको ट्रांस्लेट को करके यह एक कंट्रोल वी वी यह सब क्यों पर मैंने अप्लाई कर दिया होफुली आपको समझ आ गया होगा कि यह मैं क्यों कर रहा हूं बार-बार यह देखें एक्स एक्स और वाई के लोंग यह 30-30 पिक्सल यह थोड़ा सा चेंज हो जुकी इसकी वैल्यू अब मैं दूसरी वैल्यू वहां पर प्रापर्टी अप्लाई करता हूं स्केल की स्केल में हम जस्ट नंबर देंगे जैसे मैंने पहले बताया अगर एक्स वन हो हो जाए तो इसको मैं इदर से कॉपि करता हूं कन्त्रोल सी और कंट्र्वwegen सेम मोजीला के लिए भी कंच्रोल स किया और इसको मैं यह एक्स अगर वान था तो य उसका डबल हो जुका है इसी तरह अब हम अगली प्रॉपर्टी प्लाई करते हैं इसकी स्क्यू की स्क्यू एक्स और वाई हम दोनों अप्लाई कर देते हैं यहनिके 30 डिग्री और 20 डिग्री Ctrl S और इसको भी मैं सेम ऐसे कॉपी कर लेता हूँ और इस सब के उपर मैं पेज कर देता हूँ Ctrl V Ctrl V Ctrl S और यह दोनों X और Y दोनों टिल्टो हो चुके हैं 30 और 20 गवर्टी अगर मैं एक प्रॉपर्टी देता हूँ यहां पे अकेली 30 और इधर मैं देता हूँ X वैल तो तब क्या होगा यह सिरफ X के लोग थर्टी 30 डिग्री जो होगा ना वह उतना चेंज हो जाएगा Ctrl V I think Ctrl V, Ctrl S Ctrl V Ctrl V, Ctrl S यह देखे Just वो यह सेम रहा है और यह हमारा थोड़ा था वो चेंज हो चुका है ओके यह QX मैंने किया था अब इसी तरह मैं करता हूँ रूटेट रूटेट 30 डिग्री मैंने रूटेट कर दिया इसको Ctrl C Ctrl V Ctrl V V यह नॉर्मल पॉजिशन से 30 डिग्री रूटेट कर गया है तो यह हमारा ट्रांस्फॉर्म की कुछ प्रॉपर्टी थी इसी तरह हमारे पास एक मैट्रिक्स प्रॉपर्टी होती है उसमें हम 6 की 6, 6 के पैरामिटर होते हैं जैसे मैट्रिक्स में देता हूँ उसके मैं 6 पैरामिटर दूँगा सबसे पहले पैरामिटर में आएगा स्केल स्केल एकस उसके बाद आएगा दूसरा पैरामिटर हम देंगे तीस्तरा पैरामिटर देंगे फिर चूथा पांच मँंच माँ और छटा यह नारे पास स्केल एकस यह है यह हमारे पास QX है यह हमारे पास QY है ट्रांसलेट X और ट्रांसलेट Y ठीक है अब मैं इसको कॉपी करता हूँ Ctrl-C Ctrl-V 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 Ctrl-S यह हमारा सारे की सारी प्रॉपर्टी जो बायक वक्त अप्लाई हो गई इसके उपर तो यह हमारा ट्रांसला अगले लेक्चर हम देखेंगे ट्रांजिशन यानिकि हम इस अबजेक्ट को अब थोड़ा सा इसके एक्सी से लूग मूव करवाएंगे तो वह हम कैसे बहुत हम ट तो नेक्स लेक्टिर हमारा ट्रांजिशन के उपर होगा थैंक यू सो मच